Welcome everyone, biology Pradeep Kumar में सभी का स्वागत है। जैसे कि आपको पता है कि 17 जुलाई को NEET का पेपर है, 17 जुलाई को NEET का पेपर है और तैयारी आप लोगों की बढ़िया चल रही होगी ऐसा उम्मीद करते हैं। उसी तैयारी को देखते हुए कुछ क्वेश्चंस हम आपके सामने लाए हैं जिससे आप इसको करके अपने क्वेश्चंस को, अपने नॉलेज को चेक कर सकते हैं कि आपने इस चैप्टर से जो क्वेश्चंस सॉल्व किए हैं वो आपके रिवीजन में है या नहीं है। तो 15 क्वेश्चंस के कुछ सेट है आपके सामने और इम्पॉर्टेंट चैप्टर है, यहाँ से क्वेश्चन हर साल आपको मिलते हैं। कुछ क्वेश्चंस हम आपके सामने लाए हैं, कुछ कॉन्सेप्ट हम आपको बताएंगे। 15 क्वेश्चंस के ये सेट हैं, ठीक है। और ये क्वेश्चंस आपके इतने इम्पोर्टेंट हैं जो आपके आने के चांस हैं, ठीक है। तो बेटा सबसे पहले आपको ये बता दिया जाए कि जो ये चैप्टर है इसमें दो टाइप के माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। न्यूट्रिएंट्स होते हैं तो दो टाइप के होते हैं, एक माइक्रो एलिमेंट्स होता है और एक, एक माइक्रो होता है, ठीक है, और एक मैक्रो होता है, ठीक है। टोटल 17 एलिमेंट्स हैं आपके पास। उस 17 एलिमेंट्स में कौन से माइक्रो है और कौन से माइक्रो एलिमेंट्स है ये अक्सर पूछता है, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है, बाकी कुछ हैं जो क्रिटिकल एलिमेंट्स हैं, ठीक है, फ्रेम एलिमेंट है, प्रोटोप्लाज्मिक एलिमेंट है, जिसको हम आपको अभी बता देते हैं। पहले इस कॉन्सेप्ट को समझ लीजिए, माइक्रो और माइक्रो एलिमेंट्स कौन है। तो अगर माइक्रो की बात करें बेटा, माइक्रो एलिमेंट्स वो एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है, आप समझ लीजिए कि जैसे कि सिंबल होते हैं आपके हर एलिमेंट्स के, तो सिंगल होते हैं, जैसे सी लिखा तो कार्बन का है, हाँ, एन लिखा तो नाइट्रोजन का है, ठीक है, एम जी लिख दिया तो ये किसका है, ये मैग्नीशियम का है। तो एक या तो सिंगल अल्फ़ाबेट होता है या तो डबल अल्फ़ाबेट होता है। तो माइक्रो के लिए हम लोग जो बात कर रहे हैं, माइक्रो में आप दो एलिमेंट ऐसे याद कर लीजिए जो डबल अल्फ़ाबेट के हैं, कैल्शियम एंड मैग्नीशियम। बाकी आपको जितने भी आपको अल्फ़ाबेट मिलेंगे, जैसे कि कार्बन हो गया, जैसे कि हाइड्रोजन हो गया, जैसे कि आपका फास्फोरस हो गया, जैसे कि ऑक्सीजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, सल्फर हो गया, तो ये सब क्या है आपके माइक्रो एलिमेंट्स हैं। तो यहाँ पे दो अल्फ़ाबेट्स आप दो अल्फ़ाबेट्स वाले कैल्शियम मैग्नीशियम माइक्रो एलिमेंट्स, और यही सबसे ज़्यादा ऑप्शंस में मिलेंगे आपको अगर ये क्वेश्चंस पूछता है माइक्रो और माइक्रो एलिमेंट्स। बाकी सिंगल अल्फ़ाबेट्स में आपको मिलेंगे, ठीक है। और ये भी पूछ लिया कि माइक्रो एलिमेंट्स आपके कितने हैं, तो 8 आपके ये हो गए, ठीक है, एक कॉन्सेप्ट ये हुआ। और दूसरा हो गया माइक्रो एलिमेंट। माइक्रो एलिमेंट्स में आप एक याद कर लीजिए, बी से बोरॉन। बोरॉन ही है जो सिंगल सिंबल से है, बाकी जितने भी एलिमेंट्स आपको मिलेंगे वो डबल अल्फ़ाबेट से मिलेंगे, जैसे कि जिंक, ठीक है, जैसे कि मैंगनीज, जैसे कि कॉपर, जैसे कि मोलिब्डेनम, आयरन एफी जिसको बोलते हैं, क्लोरीन, निकल। तो ये जो हो गए आपके माइक्रो एलिमेंट हैं, ठीक है। तो इसमें करीब आपके नाइन एलिमेंट्स आते हैं, लेकिन सिंगल एलिमेंट्स आपको सिर्फ माइक्रो एलिमेंट्स में सिर्फ बोरॉन को याद रखना है। बस ये कॉन्सेप्ट जानना है कि डबल अल्फ़ाबेट वाले आपके माइक्रो एलिमेंट्स है बोरॉन, और दो डबल अल्फ़ाबेट वाले कैल्शियम और मैग्नीशियम वो आपके चले गए उधर माइक्रो एलिमेंट्स में, ठीक है। तो ये हो गए आपके, ये एट है और माइक्रो एलिमेंट्स आपके नाइन है, माइक्रो आपके नाइन है। क्लियर हुई बात? और ये आपको समझना है। चलिए क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। अब यहाँ से क्वेश्चंस मिलेगा, पर इसके अलावा भी क्वेश्चंस हैं जिसको आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि how many elements are taught to be essential for the healthy growth and development of the plant. अभी बताया एक आठ और एक नौ, तो आठ और नौ को बता दिया तो सेवनटीन एलिमेंट्स आपके टोटल हो गए। फिर से एक बार मैं आपको बता दूं, जो आपके नाइन हैं ये माइक्रो एलिमेंट्स हैं और जो एट है ये माइक्रो एलिमेंट्स हैं, ठीक है बेटा, क्लियर हुई बात? तो सेवनटीन आपका ए सही हो गया, क्लियर हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। सेकंड क्वेश्चन है which of the following is micro nutrients. तो देखिए माइक्रो पूछ लिया और माइक्रो में हमने आपको बताया कि वो कौन से एलिमेंट्स हैं, सिर्फ आपको बोरॉन बताया था, याद कर लीजिए सिंगल अल्फ़ाबेट, बाकी क्या है डबल है, ठीक है। और दो कैल्शियम और मैग्नीशियम दो डबल अल्फ़ाबेट वाले थे जो माइक्रो थे, बाकी इसमें सिंगल था तो ऑक्सीजन ओ होता है। ये दोनों आपके निकल गए माइक्रो में, बचा क्या आयरन जो कि एफ ई है, एफ ई डबल अल्फ़ाबेट वाला है, ठीक है। देखिए क्वेश्चंस निकालने का तरीका समझ लीजिए ना आप, तो आपके क्वेश्चंस हमेशा अच्छे हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है which element is common to nucleic acid, phospholipid, ATP, ADP, NADPH. तो कौन सा एलिमेंट्स हैं जो इन सब सब्सटेंस में पाए जाते हैं? तो phospholipid, ATP, NADP, NADPH में पी आ रहा है, पी से हो गया फास्फोरस।
वो कल खाली करेगी ना।
तो बेटा ऐसे ही क्वेश्चंस निकालते हैं और ये सब क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जिसको हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए ये क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Hydroponics is also called as, hydroponics क्या होता है? ये सॉइललेस कल्चर ऑफ plant होता है, ऐसे plant जो बिना सॉइल के ग्रो करते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, बाहर से हम वाटर और सॉइल में जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो प्रोवाइड करते हैं, तब वो plant आपके जर्मिनेशंस में आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है which element is essential for root hair formation. Root hair formations के लिए कौन सा एलिमेंट आपका इंपॉर्टेंट है, यही सब क्वेश्चंस पूछता है। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, जब क्वेश्चंस ये आपके NEET के पेपर में मिलेंगे तो आपको खुद पता चलेगा। और ये क्वेश्चंस ना कि NEET में, biology से रिलेटेड जितने भी एग्ज़ाम होते हैं, ठीक है, कहीं पर भी ये पूछ सकता है। आपके टीचिंग लेवल में है, टीजीटी है, पीजीटी है, ठीक है, LT grade में है, ठीक है, एमएनएस वगैरह है, NEET वगैरह है, हर जगह ये पूछे जाते हैं। और अगर आपके सिलेबस में ये चैप्टर्स इंक्लूड है, ठीक है, तो ये पूछे ही जाएँगे। तो रूट हेयर फॉर्मेशन जो है आपका कैल्शियम से होता है, ठीक है, रूट हेयर का फॉर्मेशन कैल्शियम से होता है। Moving to next question, which element is essential for I A A synthesis. I A A का मतलब है इंडोल एसिटिक एसिड, जो कि ऑक्सीजन से सिंथेसिस होता है। तो ये भी जो आई ए ए सिंथेसिस है ये किससे होता है, तो ये जिंक से होता है। तो बेटा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, अगर ये क्वेश्चंस आपको नए लग रहे हैं और नहीं सुना हुआ लग रहा क्वेश्चंस हैं तो इसको आप अपने कॉपी में नोट कर सकते हैं, ठीक है। Moving to next question, what is left in chloroplast if burn. Chloroplast को अगर जलाया जाए तो क्या बचेगा, क्योंकि आपको पता होना चाहिए क्लोरोफिल के अंदर जो है कि मैग्नीशियम होता है। जैसे आई हीमोग्लोबिन के अंदर आयरन होता है तो यहाँ पर मैग्नीशियम होता है, इसके चारों तरफ नाइट्रोजन होता है, ठीक है। तो अगर इसको जला देंगे तो इसमें बचेगा क्या, मैग्नीशियम बचेगा। तो बेटा अगर क्लोरोफिल को बंद करेंगे तो क्या बचेगा, मैग्नीशियम। और सिंबल तो आपको आना चाहिए क्योंकि इस लेवल पे आप पढ़ाई कर रहे हैं तो chemistry की भी जानकारी थोड़ी होनी चाहिए। Moving to next question, which element is micronutrients. तो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स देखिए वही बात आ गई, माइक्रो में हमने दो बताया था आपको जो डबल अल्फ़ाबेट में होते हैं, एक मैग्नीशियम और दूसरा कैल्शियम, ठीक है। तो मैग्नीशियम और कैल्शियम था, बाकी यहाँ देखिए सब डबल अल्फ़ाबेट में दिया है, बाकी सब डबल वाले माइक्रो में थे, कैल्शियम आपको निकाल दिया यहाँ पर, तो ये माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हो गए, ठीक है।
Moving to next question, ratio of C H O in plant material is. C H O का मतलब कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का क्या रेशियो होता है? तो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन का जो रेशियो होता है वो होता है आपका five is to one is to five. तो जो आपको दिखे यहाँ पर five is to one is to five, आपका ये आंसर ए हो गया, ठीक है। और ऑप्शन भी देखिए five five one, one five five, five five five, इतना कंफ्यूजिंग ऑप्शंस होते हैं जिससे क्या होता है कि आप अगर पढ़ के भी जाते हैं तो कहीं ना कहीं आप डिस्ट्रैक्ट कर जाते हैं। कुछ आंस-, क्वेश्चंस के जो आंसर गलत होते हैं वो ऑप्शंस से भी हो जाते हैं, ऐसे ऐसे पूछ लेता है तो उससे गलत हो जाता है। और एक क्वेश्चन पीछे हमने डिस्कस किया था आपका कि कौन सा एलिमेंट है जो A T P, N A D P और इसमें होता है फास्फोरस। तो फास्फोरस तो मोस्ट अबेंडेंट एलिमेंट है प्लांट में, ये भी जान लीजिए, क्वेश्चन पूछता है मोस्ट अबेंडेंट एलिमेंट तो फास्फोरस होता है। मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है little leaf disease is cause by the deficiency of. जो लीफ छोटी ही रह जाती हैं, ठीक है, जो लीफ छोटी रह जाती हैं वो किसकी डिफिशियंसी की वजह से होता है? पत्तियां एकदम छोटी-छोटी हो जाती हैं वो किन की वजह से होता है? तो वो जिंक की वजह से होता है। किन की वजह से होता है? जिंक की वजह से होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Heart rot disease of beet is due to deficiency of. तो जो हार्ट रॉट डिजीज है बीट में वो किसकी वजह से होता है? तो बीट से याद रखना, बीट से बी से बीट होता है, बी से बोरॉन होता है। तो आंसर हो गया आपका boron. Moving to next question. Next question आपका कह रहा है which of the following element is micronutrient. तो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में देखो बेटा फिर वही क्वेश्चन, देखिए बार बार वही कॉन्सेप्ट से आता है क्वेश्चन। माइक्रो में हमने बताया आपको मैग्नीशियम एंड कैल्शियम, तो यहाँ दो ऑप्शन दिए मैग्नीशियम कैल्शियम, तो ये हट गया, वो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में है। और माइक्रो में हमने बताया बाकी एक बोरॉन याद कर लियो सिंगल अल्फाबेट, बाकी क्या है डबल अल्फाबेट में, तो नाइट्रोजन भी माइक्रो में चल गया, बच गया निकल, और निकल का सिंबल है एन आई, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया, निकल हो गया। तो कॉन्सेप्ट से आपको निकालना पड़ेगा, बाकी कुछ है जिसको आप थ्योरी से, हमारे इस लेक्चर पे थ्योरी है उससे पढ़ के आप समझ सकते हैं और क्वेश्चंस निकाल सकते हैं। Iron is required for the synthesis of, iron का जो सिंथेसिस होता है वो किससे होता है? साइटोक्रोम, प्लास्टोसाइनिन, प्लास्टोक्यूनॉन, फाइटोक्रोम। तो आयरन का सिंथेसिस होता है साइटोक्रोम से बेटा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड, तो सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड कभी पूछ ले तो इसको आप मिथियोनाइन जो है कि मार्क करिएगा। ये स-, ये मिथियोनाइन है और एक सिस्टीन होता है, ठीक है, मिथियोनाइन एंड सिस्टीन से क्या है, सल्फर जो है कि सिंथेसिस होता है, ठीक है, आपके अनियन में, ठीक है, आपके जो है कि, आ, जो है कि गार्लिक में एलिल सल्फाइड प्रेजेंट होता है। एलिल सल्फाइड क्या है, एक तरीके का सल्फर है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना पड़ेगा। येलो टी डिजीज़ जो होती है, पत्तियाँ जो, जो चाय पत्ती की होती है वो पीली पड़ जाती है, वो भी किसके वजह से, सल्फर की वजह से। येलो टी डिजीज़ पूछेगा तो आप बता सकते हैं सल्फर की ही वजह से होता है। तो बेटा, और कैल्शियम से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन पूछ ले, ठीक है, तो कैल्शियम के लिए आपको क्या कहते हैं, ना कि प्लांट में और एनिमल से ही पूछ ले क्या फंक्शन है, तो पहले कैल्शियम से समझ लीजिए कि ये मिडिल लैमिला में प्रेजेंट होता है। कैल्शियम कहाँ प्रेजेंट होता है, मिडिल लैमिला में। मिडिल लैमिला मतलब आपका सेल वॉल के बीच में प्रेजेंट होता है, और ये रूट हेयर का डेवलपमेंट करता है। और कैल्शियम मतलब कार्बोहाइड्रेट का क्या करता है, ट्रांसपोर्टेशन करता है। कार्बोहाइड्रेट मतलब फूड्स का ट्रांसपोर्टेशन करता है। और इस क्रो और, अ, क्रोमोसोम स्ट्रक्चर में स्टेबिलिटी भी प्रोवाइड करता है। क्या करता है, स्टेबिलिटी भी प्रोवाइड कराता है। और एनिमल के केस में देखिए कैल्शियम ही है जो ब्लड क्लॉटिंग कराता है, बोन का फॉर्मेशन कराएगा, मसल का कॉन्ट्रैक्शन और नर्वस कोऑर्डिनेशन। तो ये चार फंक्शन आपके एनिमल्स में इनका जो है फॉर्मेशन हो गया। प्लांट की फिजियोलॉजी से बात हो रही है तो बेटा लास्ट क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हैं। Stomatal movement is regard is regulated by, stomata का जो मूवमेंट होता है वो किसकी वजह से होता है, तो स्टोमेटा का मूवमेंट होता है पोटेशियम की वजह से। तो पोटेशियम की वजह से स्टोमेटा का मूवमेंट होता है, हाइड्रोजन यहाँ से बाहर जाता है तो पोटेशियम अंदर जाता है, और इसके मूवमेंट में जो थ्योरी होती है हाइड्रोजन पोटेशियम एक्शन थ्योरी है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है जिसको लेविट ने दी थी। तो टोटल बेटा ये आपके 15 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जिसको आपने हमारे साथ समझा, ठीक है। अब आप लाइक कमेंट सब्सक्राइब करके बताइए, कमेंट करिए इस चैनल पर कि क्वेश्चंस कैसे थे। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो हम आपको रेगुलर NEET के पेपर तक आपको लगातार वीडियो हर चैप्टर के देंगे। अगर जिस चैप्टर का आप हमें से क्वेश्चन चाहते हैं वो हम आपको बनाकर देंगे, चाहे वो प्लांट फिजियोलॉजी हो, चाहे एनिमल फिजियोलॉजी हो, इनवर्टिब्रेट्स हो, बैक्टीरिया हो, वायरस हो, जिसका कहेंगे उसका क्वेश्चन आपको मिलेगा। Thank you and support my channel.